नमस्कार, आप सभी का इस चैनल में स्वागत है। आज हम लोग इस चैनल के माध्यम से जानेंगे सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत प्रथम अपील कैसे करेंगे। आप लोग लगातार इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखें। मैंने ये प्रपत्र को आयुक्त कार्यालय कमिश्नर ऑफिस सहरसा में लगाया था, जिसके अगेंस्ट मैं प्रथम अपील दायर किया हूँ। आप लोग भी जान लें कि प्रथम अपील कैसे दायर किया जाता है। प्रथम अपील दायर करने के लिए हम लोगों को प्रपत्र छः नियम छः एक के तहत डालने का प्रावधान है। आप लोग इसी तरह प्रपत्र क का फॉर्म आता है, आप लोग को यदि उपलब्ध हो जाए या कचहरी या ब्लॉक वगैरह में मिल जाता है। यदि उपलब्ध न हो यह तो आप इसी तरह हाथ से भी सादा कागज़ पर लिख के आप लोग प्रथम अपील दायर कर सकते हैं। तो लिखना है सेवा में अपीलीय प्राधिकार विभाग या कार्यालय का नाम। मैंने कमिश्नर कार्यालय में यह प्रथम अपील दायर किया है, इसलिए मैंने यहाँ कमिश्नर कार्यालय का नाम दिया है और संबंधित कार्यालय का नाम कमिश्नर ऑफिस के पता दे देना है, अपने संबंधित सभी का दे देंगे। उसके बाद इस तरह भर देंगे, अपना नाम पूरा पता भरेंगे और जिस लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ आपने अपील किया है उस लोक सूचना पदाधिकारी लिख देंगे, उस कार्यालय का नाम लिखेंगे जहां प्रपत्र को आपने डाला था। इस तरह करके उनका पूरा पता दे देना है। अब यदि प्रपत्र को पर कोई निर्णय हो या नहीं हो, यदि निर्णय हो और उससे आप संतुष्ट नहीं हो तो उस निर्णय का तारीख डेट भर देना है। अगर निर्णय कोई नहीं है तो यहाँ लिख देना है कोई निर्णय प्राप्त नहीं है। अब प्रपत्र को किस तिथि को दायर किए थे, आप भेजे थे सूचना के लिए, उस डेट देना है और जो सूचना प्रपत्र को में मांगी थी उसी का भी यहाँ वर्णन देना है, सूचना का ब्यौरा। अब यदि सूचना दी गई है सौ समय तो वो देना है, या प्रपत्र को समर्पित करने की तिथि दे देना है, अपील का कारण देना है कि प्रपत्र को आवेदन में तीस दिन के अंदर कोई निर्णय प्राप्त नहीं हुआ है, या ख में जो निर्णय जिस दिनांक से प्राप्त हुआ है उससे यदि क्षुब्ध हैं या उससे असंतुष्ट हैं तो वो देना है, या झूठा सूचना दी गई है तो वो वर्णन यहाँ पे कर देना है। अब अपील का आधार मामले में संक्षिप्त तथ्य, लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा ससमय वांछित सूचना उपलब्ध नहीं कराई गई है। जिनको ससमय उपलब्ध नहीं कराई गई है उनको देना है कि नहीं कराई गई है। जो गलत सूचना उपलब्ध कराए हैं तो उसका वर्णन यहाँ देना है।
अपील दायर करने की अंतिम तिथि, कहने का मतलब साठ दिन के अंदर आप प्रथम अपील दायर कर सकते हैं, या गलत सूचना जो दिया है वो ऑर्डर शीट के तीस दिन के भीतर आप अपील दायर कर सकते हैं प्रथम अपील। तो वो जो है अपील दायर करने की अंतिम तिथि देना है। और प्रार्थना या राहत जो आपको सूचना चाहिए, जो या आप मांग कर सकते हैं वो इसमें भर सकते हैं। और जो है इस तरह करके संलग्न कर देना है प्रपत्र को। और लोक सूचना द्वारा भेजे गए पत्र की छाया प्रति, उसमें डाक और या शुल्क जो भेजेंगे उसका भी प्रति लगा देंगे। यहाँ अपना हस्ताक्षर कर देंगे और अपना मोबाइल नंबर, दिनांक दे के अपना पता दे के यह भेज देंगे। और प्रथम अपीलीय में भी शुल्क का प्रावधान है, इसमें भी दस रुपये का पोस्टल ऑर्डर लगता है। जिस प्रकार आप प्रपत्र क में पोस्टल ऑर्डर लगाते हैं उसी तरह देना है। और ये पता है, पते पर भेज देना है। पोस्टल ऑर्डर कैसे भरेंगे देख लें, इसमें लिख देना है प्रथम अपीलीय प्राधिकार, यहाँ आयुक्त कार्यालय, मैंने कमिश्नर साहब को अपील लगाया था इसलिए उनका पता दिए, यहाँ पूरा नाम पता देंगे। जो यह पता होगा यहाँ जिस भी जिला संबंधित उसी ज़िले का नाम दे देंगे, डाकघर वहीं रहता है। और इसी प्रकार क्रॉस कर देंगे और प्रथम अपील प्राधिकार कार्यालय का नाम यही क्रॉस में हाँ लिख देंगे, अपना डेट भेज देंगे। और इसी तरह लिफाफे में प्रथम अपीलीय प्राधिकार सह आयुक्त भी लिख सकते हैं, अगर कमिश्नर साहब को लगाएंगे अपना पता वहाँ भेज देंगे, इधर अपना पूरा पता लिखेंगे। ध्यान रखेंगे कि अपील जब भी किया जाता है प्रपत्र छः नियम छः एक के तहत जो भी अपील किया जाता है, जो भी लोक लोक सूचना पदाधिकारी होते हैं उसके वरिष्ठ पदाधिकारी को लगाया जाता है। जैसे अगर थाना को लगाए हैं तो एसपी साहब को लगाएं प्रथम अपील, अगर सीओ या बीडीओ को लगाए हैं तो एसडीओ साहब को प्रथम अपील लगाएं। मैंने कमिश्नर ऑफिस से ही यह मांगा था सूचना, इसलिए मैंने प्रथम अपील भी कमिश्नर कार्यालय को ही किया है। शायद आप लोग समझ गए होंगे, आशा है आप लोग भी इसका लाभ उठाएंगे। वीडियो उपयोगी लगे तो एक दूसरे को अवश्य शेयर करें। जो पहली बार चैनल को देख रहे हैं सब्सक्राइब अवश्य कर लें। जय हिंद।